K F C title देखकर आप जान चुके होंगे कि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा के एफ सी का फ्रेंचाइजी आप कैसे लें, क्या कॉस्टिंग है, कितना इसका प्रॉफिट मार्जिन होगा एंड किस तरीके से आप मार्केट में सर्वाइव कर सकते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं, के एफ सी का फुल फॉर्म होता है केंटकी फ्राइड चिकन। जो आप ओल्ड मैन का फोटो देखते हैं वही उसके फाउंडर हैं, ठीक है। तो उनका बेसिकली केंटुकी में उनका घर था, तो उसी के नाम पे इन्होंने रखा था केंटकी फ्राइड चिकन। कहानी बड़ी इनका इंटरेस्टिंग है, पढ़ लीजिएगा कहीं। अब बात करते हैं के एफ सी के बारे में। के एफ सी दुनिया की सबसे रिनोन्ड ब्रांड में से एक है चिकन फ्राइड वाले कैटेगरी में एंड फास्ट फूड की कैटेगरी में। अभी मैं आपको बता दूं चालीस हज़ार से ज़्यादा आउटलेट्स हैं एक सौ चालीस कंट्री में। अगर इंडिया इंडिया की बात की जाए तो पंद्रह सौ करोड़ से ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट इन्होंने ऑलरेडी किया हुआ है। अभी की डेट में इतना मार्केट को ये कैप्चर भी करते हैं। एंड इंडिया में ये डायरेक्ट फ्रेंचाइजी नहीं देते हैं, बल्कि इंडिया में इन्होंने तीन मास्टर फ्रेंचाइजी बनाए हुए हैं। यही तीनों मास्टर फ्रेंचाइजी के थ्रू आपको फ्रेंचाइजी मिलेगा ऑल ओवर इंडिया में कहीं भी। अब बात करते हैं कि इस टाइप के फ्रेंचाइजी लेने के लिए लोकेशन कैसा चुनें। देखिए, लोकेशन सिर्फ और सिर्फ बड़े शहरों में ही चुनिएगा, छोटे शहरों में भूल कर भी के एफ सी ओपन करने की गलती ना करें, चांसेज है बिजनेस फ्लॉप हो जाएगा। मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आप छोटे शहर हैं तो वीडियो छोड़ के नहीं जाना, पूरा वीडियो देख के तो कम से कम जाओ, समझ लो, सीख लो आप, ठीक है। तो छोटे शहर में, छोटे गांव में सोचना भी मत इस बिजनेस को करने के लिए। एक तो इन्वेस्टमेंट बहुत ही ज़्यादा है एंड वहाँ पे रिटर्न नहीं मिलेगा। तो ये बिजनेस कहाँ पे चल सकता है? ये मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में चलेगा। क्या पटना में चल सकता है? बिल्कुल पटना में है। क्या लखनऊ में चल सकता है? है, वहाँ पे ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है। तो इस टाइप के आप शहरों को भी चुन सकते हैं। जरूरी नहीं है कि दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, वहाँ पे तो ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, बट इन जैसे शहरों में भी आप चुन सकते हैं। एंड आप देखिए, मान लीजिए कि कई बार कुछ ऐसे डिस्ट्रिक्ट होते हैं जिनमें बहुत ज़बरदस्त वहाँ का लोगों का परचेजिंग पावर है, एक से एक ब्रांड चीज़ें हैं, तो वहाँ पर आप इस चीज़ का रिस्क ले सकते हैं। क्योंकि अभी की डेट में तो मैंने देखा है कि छोटे छोटे डिस्ट्रिक्ट में भी लोगों ने डोमिनोज का फ्रेंचाइजी लेकर ओपन कर लिया। तो जब डोमिनोज चल सकता है तो ये क्यों नहीं चलेगा, के एफ सी भी चल सकता है। अब मैं आपको एक खास चीज़ बताता हूँ, के एफ सी एक ऐसा ब्रांड है जिसका फिलहाल मार्केट में कोई कॉम्पिटिटर आपको नहीं दिखेगा इस लेवल का। पिज्ज़ा के फील्ड में तो मैं आपको बताऊं बहुत सारे आपको पिज्ज़ा के कॉम्पिटिटर दिख जाएंगे, लेकिन इस फील्ड में, के एफ सी के फील्ड में, फ्राइड चिकन के फील्ड में आपको ब्रांड नहीं दिखेगा के एफ सी के लेवल का तो बिल्कुल नहीं। हाँ, छोटे मोटे लोग ठेला पर इस तरीके का आपने शुरू कर दिया बहुत सारे लोगों ने, बट वो इसको कंपटीशन कभी नहीं दे पाएंगे, सवाल ही नहीं उठता है। तो आप एक तरीके से कह सकते हो कि के एफ सी अपने ही प्रोडक्ट का मोनोपोली रखता है, यानी कि जिसको के एफ सी में जाके खाने का है वो सिर्फ और सिर्फ के एफ सी में ही जाएगा। ये इस ब्रांड की सबसे बड़ी यू एस पी है। के एफ सी ऐसा दावा करती है कि एक से दो साल के अंदर में जितना भी आप पूंजी लगाएंगे वो आपको रिटर्न हो जाएगा। डिपेंड करता है ये सारा चीज़ आपके लोकेशन पे। इसीलिए मैं बार बार बोल रहा था कि छोटे शहरों में नहीं जाना है, क्योंकि इसके प्रोडक्ट थोड़े महंगे होते हैं, सारे लोग इसको अफोर्ड नहीं कर पाएंगे।
तो अगर आप बड़े शहर में खोलेंगे तो आपको फ़ायदा होगा। लोकेशन में किस टाइप का लोकेशन देखना चाहिए, सबसे मोस्ट प्रेफर्ड लोकेशन मेरे नज़र में है वो है आपका मॉल। आप मॉल का लोकेशन प्रेफर्ड चुन सकते हैं। ध्यान दीजिए कि सारे मॉल में नहीं चलेगा, जरूरी नहीं है कि सब मॉल में कहीं भी खोल देंगे तो चल जाएगा। आपको देखना होगा। कई बार ऐसा होता है कि कुछ मॉल में पब्लिक बहुत ज़्यादा आती है, किसी मॉल में जाती ही नहीं पब्लिक, तो वैसे मॉल को आप मत चुनिए जिसमें पब्लिक का फुटफॉल कम हो। आपको वैसे मॉल्स को चुनना है जहां पर लोग आते जाते हैं मार्केटिंग करने के लिए, ठीक ठाक पब्लिक पहुंच रही है, वहीं पे आपका बिक्री होगा। दूसरा नंबर जो प्रेफर्ड लोकेशन है वो है कॉलेज के आसपास का लोकेशन। कुछ वैसा यूनिवर्सिटी जैसे डी यू एक यूनिवर्सिटी हो गया, हर स्टेट का अपना अपना यूनिवर्सिटी, जैसे कोलकाता का यूनिवर्सिटी हो गया, कोलकाता यूनिवर्सिटी के भी आसपास में ना ढेर सारे कॉलेज है, प्रेसिडेंसी कॉलेज हैं, ये वो कॉलेज स्ट्रीट का जो प्लेस है, अगर आप लोग कोलकाता से होंगे तो वो देख सकते हैं। अगर आप लोग पटना से हैं तो पटना यूनिवर्सिटी के आसपास में, अशोक राजपथ के आसपास में इस टाइप का इलाका आप देख सकते हैं। वहाँ पे भी आपको ओपन करने में कोई बुराई नहीं है। गांधी मैदान इस टाइप का इलाका पटना में, तो वहाँ पे आप ओपन करने के बारे में सोच सकते हैं। वैसे मैं बताऊँ के एफ सी ऑलरेडी पटना में चल रहा है। सो लोकेशन आपको वैसा देखना है जहाँ पर यूथ आए, चूँकि के एफ सी का जो सबसे बड़ा जो कंज्यूमर है वो बेसिकली यूथ ही है। चूँकि ज़्यादा इसको एजेड लोग प्रेफर्ड उतना नहीं करते हैं, लेकिन यूथ इसको सबसे ज़्यादा प्रेफर्ड करता है। सो यूथ का प्लेस यही होता है। नेक्स्ट इसका सबसे प्रेफर्ड लोकेशन हो सकता है सिनेमा हॉल। सिनेमा हॉल में भी ये बढ़िया चलेगा, बट डिपेंड करता है कि सिनेमा हॉल कैसा चल रहा है, वो भी आपको देखना है। अगर पी वी आर में आपको ओपन करने का मिल जाए तो बहुत ही बड़ी बात है, उससे अच्छी बात तो कुछ हो ही नहीं सकती। बट हाँ, मॉल का लोकेशन मेरे नज़र में सबसे बढ़िया रहेगा। इसके अलावा आप चाहें तो वैसे मार्केट को भी चुन सकते हैं जिसमें बहुत ही अच्छी कस्टमर्स की फुटफॉल आती हैं, तो वहाँ पे उस टाइप के मार्केट को भी आप चुन सकते हैं। तो ये तो हो गया लोकेशन। अब बात करते हैं एरिया कितना चाहिए। एरिया ठीक ठाक आपको चाहिए, एक हज़ार स्क्वायर फीट से लेके कम से कम पंद्रह सौ से दो हज़ार स्क्वायर फीट का एरिया इसमें चाहिए। क्यों? क्योंकि के एफ सी अभी तक ये डाइनिंग मॉडल में चलता है, यानी कि कोई भी आदमी आएगा, बैठेगा, एक डेढ़ घंटे गप्पे हाँकेगा, खाना खाएगा। यही इन लोगों का सिस्टम है। यही चीज़ बहुत ज़्यादा कॉफ़ी हाउसेस में भी चलते हैं, कैफ़े वाले सिस्टम में भी ये चीज़ चलता है। हर डाइनिंग का यही एक प्रोसेस होता है कि कोई भी क्लाइंट अगर आ रहा है तो आराम से एक दो घंटे वो क्वालिटी टाइम अपने पर्सन के साथ बिताए एंड खाने को एंजॉय करे। के एफ सी का भी कुछ कुछ ऐसा ही मॉडल है, तो इसीलिए वहाँ पे ज़्यादा स्पेस का डिमांड है, क्योंकि जितना ज़्यादा जगह रहेगा उतना ज़्यादा कस्टमर आप बैठा पाएंगे। सो आपको इतना स्पेस देखना होगा। अब मैं आपको बता दूं, इतना स्पेस अगर आप मॉल में जा रहे हैं देखने के लिए तो बहुत ही ज़बरदस्त इन्वेस्टमेंट होने वाली है। तो आपको इन्वेस्टमेंट से घबराना नहीं है, क्योंकि भारत सरकार की तरफ से आपको के एफ सी के नाम पे लोन मिल जाता है C G T M S C scheme में। ठीक है, C G T M S C scheme में लोन लेने के लिए आपको बहुत टाइप का डॉक्यूमेंट का रिक्वायरमेंट होगा, जैसे Project Report हो गया, इनकम टैक्स रिटर्न हो गया, एम एस एम ई रजिस्ट्रेशन हो गया। ये सारे डॉक्यूमेंट आप my project report dot com website पर जाइए, इंडिया की नंबर वन वेबसाइट है, आप वहां पर जाइए, अपने क्वेरी को डालिए एंड आपके जो भी रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिलमेंट किया जाएगा।
सो, आपके जो इनिशियल बजट आएंगे, जो इन्वेस्टमेंट आएंगे केएफसी को ओपन करने का, वो आएगा एक करोड़ से लेके ढाई करोड़ के बीच का। बिल्कुल, अब आप चौंक रहे होंगे तो चौंकिए, लेकिन जो है सो है। चूंकि ये प्रीमियम ब्रांड है, वर्ल्ड क्लास ब्रांड है, तो इसका तो खर्चा लगेगा ही लगेगा। तो इसीलिए मैंने आपको पहले बता दिया कि अगर आप इस वे में जाके काम करना चाहते हैं, आपके पास पैसे नहीं है, तो C G T M S scheme में आइए, वहाँ पर दो करोड़ तक का लोन आपको मिल जाता है आराम से। M S M E scheme में आपको पाँच करोड़ तक का लोन मिलता है। तो आप लोन का सुविधा ले सकते हैं क्योंकि केएफसी रिनोन्ड ब्रांड है, बैंक आराम से इसको कंसीडर करती है। अब बात आती है कि पैसे कितने मिलेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो यही है कि आपने इतना इन्वेस्टमेंट तो लगा दिया, अब आपको रिटर्न कितना मिलेगा। तो देखिए, कंपनी ने तो ऐसा कुछ बताया नहीं है कितना मिलेगा, बट उन्होंने एक चीज़ ज़रूर लिखा हुआ है कि एक साल से लेके दो साल के अंदर में आपको रिटर्न मिल जाएगा, यानी कि जितना पूंजी आपने लगाया था वो तो वापस हो ही जाएगा एंड आप प्रॉफिटेबल हो जाएंगे। लेकिन इसका एक और बात है कि केएफसी जो है वो आपसे एक रॉयल्टी भी चार्ज करती है, लगभग आठ परसेंट के आसपास का इनका रॉयल्टी होता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप केएफसी का फ्रेंचाइजी लेना चाहते हैं तो किस तरीके से आप अप्लाई करेंगे। उसके लिए यहाँ पर एक ऑफिशियल वेबसाइट है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप सीधा वहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। वेबसाइट का नाम है K F C franchise dot in slash K F C franchise application. ठीक है, यहाँ पर आपसे एप्लीकेशन भरवाया जाएगा, पर्सनल इन्फॉर्मेशन ये वो ऐसा नॉर्मल सा चीज़ है, किस तरीके का बिजनेस एक्सपीरियंस रहा है वो भी आपको बताना है। देखिए, प्रेफर्ड बिजनेस एक्सपीरियंस इन्होंने लिखा हुआ होटल, रेस्टोरेंट, इस तरीके का। चूँकि जाहिर सी बात है, आप अगर करोड़ दो करोड़ का इन्वेस्टमेंट करने के लिए जा रहे हैं तो कम से कम आप इसी फील्ड के होंगे तो आपको बिजनेस का समझ होगा एंड आपको एडिशनल एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको डालकर सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो आपको कंपनी की तरफ से रिप्लाई बैक आएगा, वहाँ के स्टाफ से आपके जो भी डॉक्यूमेंट हैं उसको वेरीफाई किया जाएगा, आपको नज़दीकी ऑफिस में बुलाया जाएगा। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको बता दूं, केएफसी के ऑफिशियल वेबसाइट से आपको कोई कॉल नहीं आने वाला है। ये यहाँ का जो भी फ्रेंचाइजी मास्टर मास्टर फ्रेंचाइजी हैं उन्होंने कॉल आपको करने हैं। ठीक है, उसका नाम मैं आपको बता देता हूँ। भारत में केएफसी के तीन मास्टर फ्रेंचाइजी हैं। सबसे पहला हो गया इसमें सफायर फूड्स, दूसरा हो गया R J Corp Devyani international group का ये कंपनी है, तीसरा हो गया बर्मन हॉस्पिटैलिटी। ये तीनों ही ओन करते हैं इसका मास्टर फ्रेंचाइजी। ये तीनों अलग अलग लोकेशन के लिए, अलग अलग रीजन के लिए ये ओन करते हैं। तो इन्हीं तीनों की तरफ से आपको फ्रेंचाइजी दी जाएगी। तो आपको ये नहीं सोचना अरे यार फ्रेंचाइजी तो वो दे ही नहीं रहा, ये लोग दे रहे हैं, क्योंकि इन्होंने मास्टर फ्रेंचाइजी लिया हुआ and KFC direct franchise नहीं देती है इंडिया में, ध्यान रखिएगा। सो, अगर आपको भी अप्लाई करना है केएफसी फ्रेंचाइजी का तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप उसको चेकआउट कीजिएगा। इसके अलावा भी मैंने वेरियस टाइप के वीडियोस बनाए हैं, उसको भी जाकर आप चैनल पे विजिट कर सकते हैं। सो, आज की वीडियो में इतना ही, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, take care, bye.